यूपी में और केंद्र में पहले जो सरकारे रही उन्होंने कैसे पस्चिमी उत्रपदेश के विकास को नजर अंदाज किया उसका एक उदाराण ये जेवर एर्पोर्ट भी है दो दसक पहले यूपी की भाजपा सरकार ने इस प्रोजेक का सपना देखा था लेकिन बाद में ये एर्पोर्ट अनेग सानों तक बिल्ली और लखनों में पहले जो सरकारे रही उनकी खिंचतान में उलज रहा उलज रहा यूपी में पहले जो सरकार थी उसने तो बकाए जया चिठी लिखकर तबकि केंदर सरकार को कह दिया था इस एर्पोर्ट के प्रोजेक को बंद कर दिया जाए अब डबल इंजिन की सरकार के प्रयासों से आज हम उसी एर्पोर्ट के भूमी पुजन के साक्षी बन रहे वैसे साथियों मैं आज एक बात और कहूंगा मोदी योगी भी अगर चाहते तो दोजार सत्रा में सरकार बनते ही यहां करके भूमी पुजन कर देते फोटू घिचवा देते अखवार में प्रेश्णोड भी जब जाती और अगर ऐसा हम करते तो पहले की सरकारों के आदत होने के कारण हम कुछ गलत कर रहे हैं ऐसा भी लोगों को नहीं लगता पहले राज रितिक लाप के लिए आनन फानन में रेवडियों की तरह इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्स की गोष्णाएं होती थी कागजों पर लकीरे खिंच दी जाती थी लेकिन प्रोजेक्स जमीन पर कैसे उतरेंगे अर्चनों को दूर कैसे करेंगे धन का प्रबंद कहां से करेंगे इस पर विचार ही नहीं होता था इस कारण से प्रोजेक्स दसकों तक तैयार नहीं होते थे गोष्णा हो जाती थी प्रोजेक्स की लगत कई गुनाब बढ़ जाती थी फिर बहाने बाजी शुरू होती थी बेरी का ठिकरा दुसरों पर फोड़ने की कसरत होती थी लेकिन हमने ऐसा नहीं किया क्योंकि इंफ्रास्टेक्टर हमारे लिए राजनीती का नहीं बलकि राष्टनीती का हिस्टा है भारत के उजवल भविशे की एक जिम्मेवारी है हमेशु निश्चित कर रहे हैं कि प्रोजेक्स अटके नहीं प्रोजेक्स लटके नहीं हम ये सुनिचित करने का प्रयास करते हैं कि ताय समय के बीतर ही इंफ्रास्टेक्टर का काम पूरा किया जाए देरी होने पर हमने जुर्माने का भी प्रावधान किया है साथियों पहले किसानों की जमीनियों को लेकर जिस तरह की गड़बडिया होती थी उसे वो भी प्रोजेक्स की देरी में बहुत बड़ा रोड़ा बन जाती थी यहीं आजपास पहले की सरकारों के दोरान अनेक ऐसे प्रोजेक्स है जिनके लिए किसानों से जमीन तो ली गई लेकिन उनमें या तो मुवावजे से जुड़ी समस्या है रही या फिर सालों साल वो जमीन बेकार पड़ी है हमने किसान हिट में प्रोजेक्स के हिट में देश के हिट में इन अर्चनों को भी दूर किया हमने यह सुनिशित किया कि प्रशाशन किसानों से समय पर पूरी पारदर्शिता के साथ भूमी खरीदे और तब जाकर तीस हजार करोर रुप्य की इस परियोजना का आज हम भूमी पुजन करने के लिए आगे बढ़े हैं साथ यो आज हर सामान्य देश वाची के लिए क्वालिटी इंफ्रस्ट्रक्टर क्वालिटी सुविदा सुनिशित की जा रही है देश का आम लागरी हवाई सफर कर सके ये सपना भी आज उडान योजना ने सच कर दिखाया है आज जब कोई साथ ही खुश हो कर कहता है कि अपने घर के पास के हवाई अड़े से उसने अपने माता पिता के साथ पहली बार हवाई आता की है जब वो अपनी फोटो को साजा करता है तब मुझे लगता है कि हमारे प्रयाश सफर है मुझे खुशी है अकेले युपी में ही बीते वर्षों में आठ एरपोर्ट से फ्लाइट शुरू हो चुकी है कई पर अभी भी काम चल रहा है भाई और बैनों हमारे देश में कुछ राजनितिक जलों ने हमेशा अपने स्वार्थ को सर्वो पर ही रखा इन लोगों की सोथ रही है अपना स्वार्थ सिर्फ अपना खुद का परिवार का या जहां रहते हैं उस इलाके का उसी को वो विकास मानते थे जबकि हम राश्ट प्रधाम नेशन फर्स की भावना पर चलते हैं सबका साथ, सबका विकास सबका विश्वास, सबका प्रयास यही हमारा मंत्र है यूपी के लोग गवा है देश के लोग गवा है बीते कुछ हपतों में कुछ राजलितिक दलो द्वारा किस तरह की राजलिती हुई लेकिन भारत विकास के रास्ते से नहीं हटा कुछ समय पहले ही भारत ने सो करोर वैक्सिन डोच से कठीन पड़ाव को पार करिया है इसी महिने की सरुवात में भारत ने वर्थ दोहजार सत्तर तक नेट जीरो के लश्क का एलान किया है कुछ समय पहले ही कुछी नगर में इंटरनेटलन एरपोर्ट का लोकारपन किया गया यूपी में यूपी में ही एट साथ नव मेडिकल कॉलेज की सुरुवात करके बेज के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर को मजबूत किया गया महोबा में नए डेम और सिंचाई परियोजनों का लोकारपन हुआ तो जांसी में डिपैंस कॉरिडोर के काम ने गती पकड़ी पिछले हपते ही पुर्वांचल एक्प्रेश में यूपी वास्यों को समर्पित किया गया उससे एक दिन पहले ही हमने जन जातिये गवरों दिवस बनाया मजब्रेश में एक बहुत ही बव्य और आदुनिक रिल्वे स्टेशन का लोकारपन किया गया इसी महिने ही महराष्चा के पंडरपूर में सैंक्रो किलोमेटर के नेश्टल हाइवे का लोकारपन कर और सिलान न्यास किया गया और अब आज नोएडा इंटरनेश्टल एरपोर्ड का बुमी पुजन हुआ है हमारी राष्ट भक्ति के सामने हमारी राष्ट सेवा के सामने कुछ राज नितिक दलों की स्वार्थ निति कभी टीक नहीं सकती सात्यों आज देश में 21 सदी की आवश्चक्ताओं को ध्यान में रखने हुए अनेक आदुलिक प्रजेक्ट पर तेजी से काम चल रहा है